नमस्कार संसर टीव में आपका स्वागत है मैं हूँ पवन कुमार शर्मा दस्वी CPA इंडिया रीजन का सम्मेलन है उसका आयोजन दिल्ली में हो रहा है और इस आयोजन में शिरकत करने के लिए देश की अलग-लग विधानसभाओं के द्यक्ष दिल्ली पहुचे हैं इसी सिल् राजस्थान विधानसभा के अध्यक्ष प्रफेसर वासुदेव देवनानी जी इस वक्त हमारे साथ है आपका संसर टीव में बहुत-बहुत स्वागत है देवनानी जी जो थीम है जो दस्वां समेलन है CPA इंडिया रीजन का वो सतत और समावेशी विकास विधाईका के जर सतत और समावेशी विकास आज की साम्यक आवशक्ता भी है वैसे भी हमारी जो सनातन संस्कती है उसका यह एक महत्तोपूर्ण अंग भी रहा है और यह तो पहले पंडिय दिन्द्याल युपाधिया ने भी अंत्योद्य योजना प्रानब की थी जिसका उद्देश यही था कंतिम छोड तक बैठेवी व्यक्ति तक यह विकास पहुंचे क्योंकि विधायका एक निर्दारित करती है कानून भी बनाती है और उसका किर्यामिंती भी करती है विधायका का महत्तोपूर्ण रूल है अध्यश के नाते तो एक सीमित उसमें संभावना होती है लेकि सरकार के साथ बैठ करके इस प्रकार की दिशा दी जा सकती है जैसे वर्तमान में केवला आर्थे की विकास ही सब कुछ नहीं है लेकिंगा आर्थे विकास के साथ सिक्षा चिकित्सा पर्यावरण जल संग्रण यह भी आज की आवशक्ता हैं जिसमें अनुसार नीतियां भी बननी इसको लागू किया गया वर्तमान में भी इस पर काम चल रहा है और पर्यावन के द्रिश्टी से सोलर उर्जा के विशे ध्यान दिया जा रहा है सोलर उर्जा पे कई योजनाय बनी है और राजस्तान तो मुझे लगता है दीरे दीरे देश के पहले नंबर पर आ जाएगा ह हुआ हमारा विधान स्वच Communication की है पुस भवन को भी हम सोलर के साथ हमने जूड रहे हैं सात हुझा मरे आवास भने इस बजट में हमने विश政 के साथ जूड़ने का कढ लिया है और जल संग्रण के लिए भी लगातार हम लोग क्रियावित कर रहें ताकि जो हमारे पुरा न तंत्र हैं जिसे कुए हैं बावडियां हैं सागर हैं इस बार राइस्थान में बहुत ज्यादा बरसात हुई जिसके करने कई शेहरों के अंदर जल भराव भी हो गया तो उनका ड्रेने सिस्टम ठीक करते हुए जहां पर पानी नहीं पहुंच रहा है यह जो एक्स्ट्रा पा हैं और अगले बजट में इसको ज्यादा प्रभावी डंग से कानून के रूप में लाएं ताकि जब तक जल दोहन पर नियंतर्ण नहीं होगा तब तक हम इस समस्या से नहीं सकते हैं क्योंकि राइस्तान में जन संक्या के मुकाबले जल बहुत कम हैं पीने का पानी तो और कम हैं उसके प्रदी जागरूपता के कारकम मीं चलें और साथ में व्यक्षार उपन के लिए मां के नाम एक पेड का आवान किया क्यों व्यक्ती का सबसे ज्यादा प्रेम मां के साथ होता है उसका जोडते वे रिक्ष भी रहें लगें और साथ में उस रिक्ष का संभाल भी प्रपर ढंग से हो इसलिए वन उद्यान भी बन रहे हैं और मैं समझता हूं कि इसलिए पेड़ लगाओ का भियान चला जल सरक्षन का लगा और कई जगे गाओं में इत्यादी टांके भी बन को पेने का पानी उपलब्द होता है तो इस प्रकार का आवान उस नीति को लागू तो कर रहे हैं लेकि राइस्तान में इसको और बढ़ानी का आवशिक्ता है जो मानिया अठल जी का एक सपना था कि नदियों को जोड़ने का और वो पॉलिटिकल कारणों से नदिया पूर तो देवदानी जी चाहे राजस्तान की विधान सबा हो तो जैसा आपने बताया कि उर्जा सरक्षन पर जल सरक्षन पर परेवन सरक्षन पर इस पे जादा जोर दिया जा रहा है इसके साथ ही विधान सबा में बहुत से नवाचार भी चलते रहते हैं और राजस्तान विध विधान सभा बहुत ही गरिमा माय रही है कि अध्यक्षों ने अपने परंपराओं अपने मर्यादाओं अपने नेड़ने से इसको सीचा है और उसी कड़ी को आगे बढ़ाते हुए हमेशा विधान सभा के बारे में धार्णा रहती है कि यह तो एक बिल्डिंग है इसमें तो मनें बनाया है जिसमें 1552 से लिकर आज तक राजयस्थान का पूरा इत्यास पॉर्शाय क्या राजनितिक जीवों का भी डरस आगा है स्वतंते आंदोलन का भी ए दर्शायाया है सात् möchten हमारे जो बाकी सारी चीजें उसको भी दर्शाग है तो उसको देखने के लिए आमंतित किया और मुझे खुशी है कि जो पिछले वर्षों में एक दहाई अंकोता की लोग आते थे पिछले लगवक 6-7 महीने में लगवक 7000 लोग उसको देख चुके हैं और उसके लिए हमने जो प्रतने किया कि ज देखने जाना है इस प्रकार का यह उसको जानकारी मिले साथ में नई पीड़ी को इसके साथ जोड़ा जाएं तो इसकूल सिक्षा और कॉलीज सिक्षा के दोनों सचीवों से चर्चा करते हुए उनके बच्चों को भी आना शुरू किया बच्चे टूर पे निकलते हैं वह जोड़ के आने शुरू हुए मैं समझता हूँ इस निश्चुरू से विधानसभा जन के बीच में जो दूरी है वह भी समाप्त होगी और जब सदन चलता है दर्शक दीर गाहों पे भी हमने खुले मंद से अलग सुरक्षा की नियमों का जान में रखते हुए उसको भी अन दों का निदान भी है इसके दिश्ची देक तो अधिक दिन सदन चले उसे मुझे द्यान है कि इस बार शायद हम काफी दिनों बार तीस दिन अभी सत्र चल चुका है आगा में कुछ बाकी एक सत्र तो उसमें कुछ और अधिक चलेगा तो सदन की बैठक हो और उसमें ने विश्यों का परिक्षण करवाया कितनी प्रकरण निरा उसका निराकरण किया इस सब की समीक्षा हुई और उसमें कई बार जानके मैं को सदस्य कम आ रहे हैं तो उनको व्यक्तिक पत्र लिखके भी आग्रह किया कि आप इसमें आया करें यह अपने डूटी बनती है तो विधानसवा की सारी जानकारिया उसमें एक कॉलम रहता है किस विधायक ने अपने क्षेत्र में कौन सा नवाचार किया तक सब लोग उसको जान सके इस पर का नहीं नहीं कुछ प्रयोग हम लोग कर रहे हैं और अभी इसको पेपरलेस मननेने का अपने नहीं किया है उसमें विधानसवा के नाम से प्रोजेक्ट लिया है उसका काम शुरू हो गया है हमारा अगला सत्र पेपरलेस होगा और निवा के प्रोजेक्ट से हर स्टेप पर कॉम्प्यूटर ये पैड होगा उसको घर पे भी होगा ता उसी पर क्वेश्चन पूछ सके उसी पर उसका अंसर म उसको मिल जाए और विधेक वगर उस पे आए इस प्रकार के एक नवाचार शुरू किया तो रास्थान विधानसवा के विधाक्षे प्रफेसर वासुदेव देवनानी उनका कहना है कि रास्थान विधासवा को जनता से जोड़ा जा रहा है लोग वहां पे पहुंच रहे है और उसकी प्रड़क्टिवटी भी बढ़ रही है और उसमें नवाचार भी हो रहे हैं पवन कुमार शर्मा संसर टीवी नई दिल्ली